ना पनीर, ना बेसन, ना ही कोई सब्जी। बहुत ही कम सामग्री से बिल्कुल नए तरीके से आज हम उड़द की दाल की बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनाएँगे। हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है मेरे kitchen में। तो इस सब्जी का कलर और grevy देखिए, bina kisi sabzi ke sabzi बनाने का नया तरीका देख के आप चिकन मटन भी भूल जाएँगे। तो इस सब्जी को बनाने के लिए मैंने एक कप उड़द की दाल लिया है। सबसे पहले हमें दाल को अच्छे से साफ़ करना है। तो मैंने एक गीले कॉटन के कपड़े पे इस दाल को फैला के अच्छे से इसको रगड़ते हुए साफ़ कर लिया है, क्योंकि दाल हमें धोना नहीं है। तो इस तरीके से जब हम गीले कपड़े से इसको पोंछ देते हैं तो इसमें जो भी गंदगी होगी वो साफ़ हो जाएगी। तो दाल अच्छे से साफ़ हो गया है। चलते हैं, देखते हैं सब्जी कैसे बनानी है। तो इसके लिए मैंने गैस पे कढ़ाई रखा है और इसमें दाल को डाल के हमें इसे मीडियम फ्लेम में चलाते हुए भून लेना है। तो जब दाल का थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए तो इसे हमें निकाल के और अच्छे से ठंडा कर लेना है। तो दाल अच्छे से ठंडा हो गया है, इसे हमें पीस लेना है। तो इसे बहुत बारीक नहीं करना है, हल्का सा दरदरा है, जैसे सूजी होता है ना, बिल्कुल वैसा ही टेक्सचर है इसका। अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटी चम्मच नमक, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और आधा चम्मच मैंने इसमें गरम मसाला लिया है। बारीक कटा हुआ एक छोटा साइज का प्याज है ये, और हरा धनिया मैंने बारीक काट के लिया है। साथ ही डालेंगे तीन बड़े चम्मच दही, और दही डालने से इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, तो दही आप ज़रूर डालिएगा। और आधा छोटी चम्मच जीरे को मैंने हाथों से थोड़ा सा क्रश करके डाला है। अच्छे से मिला लेंगे। तो शुरू में हमें पानी नहीं डाला है, डालना है क्योंकि हमने दही डाला था। तो मिलाने के बाद इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका मीडियम सॉफ्ट हमें डो लगा लेना है। तो इसके बाद हम इससे छोटे-छोटे बॉल्स बनाएंगे। तो हथेली के बीच में रख के इसे चिकना कर लें। और ये जो हमने बॉल्स बनाए हैं इसको बहुत बड़े साइज का नहीं रखना है, नहीं तो इसके अंदर grevy नहीं जाएगी और ये सब्जी सूखी-सूखी लगेगी। तो एकदम छोटा-छोटा साइज का मैंने इसके बॉल्स बना लिए हैं। बीच में हाथ में रख के और अच्छे से इसका, इसको हम चिकना कर लेंगे। तो सारे बॉल्स हमने इस तरह से बना के और रेडी कर लिए हैं। और अब हमने गैस पे रखा है कढ़ाई और इसमें मैंने एक गिलास पानी डाला है। इसमें डालेंगे एक तेज़पत्ता, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का, एक बड़ी इलायची, आठ से दस काली मिर्च लिया है, चार लौंग, दो हरी इलायची, आठ से दस लहसुन, चार हरी मिर्च और दो सूखा मैंने लाल मिर्च लिया है। और एक टुकड़ा मैंने इसमें अदरक का डाला है, दो मीडियम साइज़ के प्याज और तीन मीडियम साइज़ के मैंने टमाटर लिए हैं। अब हम इसके ऊपर कोई भी जाली का बर्तन रख देंगे।
थोड़ा सा तेल लगा के इसे चिकना कर लीजिएगा और इसमें हमने जो उड़द की दाल के बॉल्स बनाए थे वो डाल देंगे। तो अभी हम इस तरीके से पकाएंगे तो हमारे नीचे जो सब्जियां हैं वो भी पक जाएंगी और उसके स्टीम से ये जो हमने उड़द की दाल के बॉल्स बनाए थे ये भी पक जाएंगे। तो मैंने पाँच मिनट ढक के इसको पका लिया है। आप चाहें तो एक बार इसे चेक कर सकते हैं टूथपिक डाल के, तो एकदम साफ निकल रहा है, तो यानी कि हमारे उड़द दाल के बॉल्स रेडी हो गए हैं। इसे निकाल लेंगे। गैस मैंने बंद कर दिया है और जो सब्जियां थी इसे मैंने निकाल लिया है। पानी जो है इसको फेंकना नहीं है, इसका इस्तेमाल हम grevy बनाने में करेंगे। और जो सब्जियां थी उसको ठंडा हो जाने के बाद मैंने एकदम बारीक इसको पीस लिया है। वापस से गैस पे कढ़ाई रखेंगे और एक चम्मच मैंने इसमें तेल लिया है और इसमें जो हमने दाल के बॉल्स बनाए थे वो डाल के और भून लेना है। तो बिल्कुल हल्का सा भूनना है। आप चाहें तो बिना भुने भी इस सब्जी को बना सकते हैं, उससे भी ये सब्जी बहुत ही टेस्टी बनता है। तो हल्का सा मैंने इसे भून लिया है, निकाल लेंगे। उसी कढ़ाई में वापस से मैंने दो चम्मच तेल फिर डाला है और इसमें आधा चम्मच जीरा और थोड़ा सा हींग डालेंगे। एक बार जीरा जब चटक जाए तो इसमें हमने जो प्याज और टमाटर के जो पेस्ट बना के रखे थे वो डाल देंगे। साथ ही आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम, छोटी चम्मच मैंने नमक डाला है। अच्छे से अब इस चलाते हुए मसालों को हमें भून लेना है। तो इसको अच्छे से चलाते हुए जब तक कि तेल ना अलग होने लगे मैंने अच्छे से इसको भून लिया है। अब हम इसमें डालेंगे दही। तो एक चौथाई कप दही को मैंने पहले फेंट लिया था और गैस का फ्लेम अभी हमने लो कर दिया है। अच्छे से चलाते हुए एक बार और मसालों को हमें भूनना है। तो जब मसाले अच्छे से भून जाए तब हम इसमें पानी डालेंगे। तो जो हमने प्याज और टमाटर को उबालते समय जो पानी हमने बचा के रखे थे वो डाल देंगे और उसके बाद आपको जैसी grevy चाहिए वैसा हम इसमें पानी डालेंगे, क्योंकि अभी हमें दाल के बॉल्स इसमें पकाने भी हैं। तो एक बार अच्छे से इसको मिलाने के बाद मैंने जो दाल के बॉल्स बना के रखे थे वो इसमें डाल दिया है और अब हम इसको ढक देंगे। सात से आठ मिनट तक मीडियम फ्लेम में इसको हमें पकाना है। तो आठ मिनट हो गया है। थोड़ा सा मैंने इसमें गरम मसाला का पाउडर और बारीक कटा हुआ धनिया डाला है। एक बार अच्छे से चलाने के बाद इसको वापस से मैंने दो मिनट के लिए ढक दिया है। तो दो मिनट के बाद ये सब्जी रेडी है। बहुत ही लाजवाब स्वादिष्ट सब्जी बनती है। और आप भी अगर रोज़ रोज़ की वही आलू palak गोभी खा के बोर हो गए हैं तो एक बार इस सब्जी को ट्राई करिएगा। बहुत ही लाजवाब, बहुत ही टेस्टी सब्जी बन के रेडी होती है। इस सब्जी को आप चावल के साथ, रोटी के साथ, पराठे के साथ बना सकते हैं और ये सब्जी वाकई बहुत ही टेस्टी बनती है दोस्तों। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आज की रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी।
अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो पसंद आई होगी तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे।